Very good morning, modern stars. How are you all? I hope you all are fine and enjoying your studies at homes. Students, take out your maths books and copies. We were reading the chapter 9, Representation of Data. बच्चों, इसमें हम पिक्टोग्राफी की बात कर रहे थे। आइए अपनी वर्कशीट को आज हम सॉल्व करते हैं। इस वर्कशीट में बच्चों, Mrs Miss Nair look uh, took her class of 40 students to the summer fair. Look at the pictograph and answer the following questions. Each symbol represent 5 units. ठीक है, यहाँ पे मिसेस मिस नायर जो है वो अपने स्टूडेंट्स को समर फेयर में लेके गई हैं और आपको ये पिक्टोग्राफी देखने के बाद में बताना है कुछ क्वेश्चंस के नीचे जो गिवन है उनके आंसर्स आपको राइट करने हैं। सो व्हाट आर दीज? सबसे पहले देखिए कि आपको जो भी एक सिंबल दिया हुआ है उसका मतलब है 5 यूनिट मीन्स 5 किड्स। सो पहले आपको दिया हुआ है क्वेश्चन है राइड है आपकी जाइंट व्हील। जाइंट व्हील में आपके बेटा 5 इंटू फाइव कैसे, 1 2 3 4 5, 5 पिक्चर्स है ना, सो फाइव इंटू फाइव क्यों? क्योंकि 5 जो है वो टोटल पिक्चर्स है और 1 यूनिट का मतलब भी 5 है। सो 25 स्टूडेंट्स गए हुए हैं। फिर मैरी गो राउंड पे आपके 3 हैं तो 3 into five which means 15 and then 8 roller coaster पे 8 फिगर्स बने हुए हैं, so 8 into forty which means 8 into five which means 40। Flying saucers पे 4 है, then 4 into five is equals to 20। Rolling river 6, 6 into five is equals to 30। ठीक है, ये आपको डाटा मिल गया आपका, है ना, डाटा मिल गया ना आपको आपका क्या क्या डाटा मिला है। अब आइए देखते हैं एक बार फिर से डाटा में हमें क्या मिला है। जाइंट व्हील में 25, मैरी गो राउंड में 15, रोलर कोस्टर में 40, फ्लाइंग सॉकर में 20 एंड रोलिंग रिवर में 30। ये आपके स्टूडेंट्स का डाटा आपको मिल गया है। अब आपको क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है on which ride did all children go. कौन सी ऐसी राइड है जिसपे सारे बच्चे गए हैं? तो आपको पता है कि आपकी रोलर कोस्टर वो राइड है जिसपे 40 स्टूडेंट्स और टोटल भी 40 ही है, तो उस पर गए हुए हैं। एंड देन है आपका on which ride did the least student go. सबसे कम जाने वाले मैरी गो राउंड पे हैं, सो आप यहाँ मैरी गो राउंड राइट कर देंगे। On which ride did 100 divide by 4 students have gone. 100 divide by 4 में पहले 100 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, फोर टू जा एट टू, फिर यहाँ पे आया ज़ीरो, फोर फाइव जा, which means twenty five. So twenty five students किस राइड पे गए हुए हैं? ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स गए हुए हैं जॉइंट व्हील पे, तो आप उसको राइट करेंगे। And then next, on which ride did ten students not wanted to go? कौन सी ऐसी राइड है जिस पे दस लोग नहीं गए हैं? सो फोर्टी स्टूडेंट्स टोटल थे, टेन नहीं गए, विच मीन्स थर्टी। सो कौन सी ऐसी राइड है जिस पे थर्टी गए हुए हैं? रोलिंग रिवर पे। ओके, सो आप यहाँ रोलिंग रिवर राइट करेंगे। Which on which ride did four into five students have gone? Four into five का मतलब है twenty students, so flying soccer पे। How many students have gone for the both giant wheel and rolling river? दोनों पे मिला के twenty five plus forty, which means sixty five students गए हुए हैं इन दोनों पे। ओके, सो होपफुली आपको ये वर्कशीट समझ में आई होगी। इसको आप अपनी बुक में फिल आउट करेंगे। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ लेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.